हे एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? सो, एक कहावत तो आप लोगों ने ज़रूर सुनी होगी कि जो पैसा होता है वो कई प्रॉब्लम्स का और उन प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन का कारण होता है, और ये कहावत हमारे आज के केस से परफेक्टली सूट करती है। तो जो आज हम सुप्रीम कोर्ट का केस डिस्कस करने जा रहे हैं वो सिंपली रिलेटेड है ऑफेंस ऑफ क्रुएलिटी से। अब अगर मैं बात करूं ऑफेंस ऑफ क्रुएलिटी की, तो क्रुएलिटी Indian Penal Code के कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट ऑफेंसेस में से एक है जो कि काफी वेटेज रखता है आपके एग्जामिनेशंस में आने की। तो हर एक चीज को हमेशा की तरह आप लोगों के सामने क्रिस्टल क्लियर किया जाएगा, वीडियो पूरा देखिएगा। सो, हमेशा की तरह सबसे पहले इस केस का नाम देख लेते हैं। जैसा कि आप सब देख सकते हैं, Shobha Rani vs Madhukar 1988। देखिए, ये केस थोड़ा पुराना जरूर है, लेकिन ये केस ऑफेंस ऑफ क्रुएलिटी के कई डिफरेंट डायमेंशंस को हमारे सामने रखता है। सो, इस केस के रिगार्डिंग कुछ फैक्ट्स भी डिस्कस कर लेते हैं। जैसा कि आप सब देख सकते हैं, ये है मधुकर और ये है शोभा रानी। अब मधुकर और शोभा रानी हस्बैंड और वाइफ होते हैं। जैसा कि आप सब देख सकते हैं, शोभा रानी के जस्ट नीचे मैंने पिटिशनर मेंशन किया है। अब इन्होंने किस तरह की पिटीशन डाली थी वो आगे केस जैसे जैसे मैं प्रोसीड करूंगा आपको उस चीज के बारे में पता लगेगा। सो, शोभा रानी के द्वारा पिटीशन डालने का कारण कहीं ना कहीं इस स्टेज से शुरू हो जाता है। जैसा कि आप सब देख सकते हैं इस स्लाइड में मधुकर हैं, मधुकर के फादर हैं, मधुकर की मदर हैं और मधुकर के ब्रदर हैं। ये सारे शोभा रानी के इन लॉज मिलकर शोभा रानी को क्रुएलिटी और हरासमेंट फेस करवाते हैं। तो इसी कंटिन्यूअस हरासमेंट और क्रुएलिटी के बाद शोभा रानी डिसाइड करती हैं कि वो एक डाइवोर्स पिटीशन फाइल करेंगी, जिसके अकॉर्डिंग वो डाइवोर्स ले लेंगी मधुकर से। अब यहाँ डाइवोर्स के कुछ ग्राउंड्स हैं, मतलब कुछ ग्राउंड्स के बेसिस पर एक इंडिविजुअल अपने पार्टनर से, जो कि उसका पार्टनर है फ्रॉम the marriage, उससे यहाँ डाइवोर्स ले सकता है। सबसे पहला, जैसा कि आप सब देख सकते हैं, बायगैमी। देखिए, मान लीजिए मेरी वाइफ है, मेरी वाइफ जिंदा है, लेकिन मैं अपनी वाइफ के जिंदा रहते रहते किसी और औरत से शादी कर लेता हूँ, ये चीज़ है बायगैमी। अब ये चीज़ पनिशेबल है under section 494 of Indian Penal Code. दूसरा है एडल्ट्री। मान लीजिए कोई पर्सन है, उसकी वाइफ है, उसकी वाइफ के साथ मैं सेक्सुअल रिलेशनशिप एस्टैब्लिश कर लेता हूं, तो ये चीज़ एडल्ट्री में काउंट होगी, जो कि कवर्ड होती है section 497 of Indian Penal Code में। तीसरी है क्रुएलिटी, जो कि हम आगे अभी डिस्कस करने वाले हैं उसका सेक्शन। फोर्थ है डेसर्शन। देखिए, अगर हस्बैंड एंड वाइफ 2 साल या उससे ज़्यादा के लिए एक दूसरे से सेपरेट रह रहे हैं, बिल्कुल अलग रह रहे हैं और उनके बीच सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं हुआ है, तो इस चीज़ को कहते हैं डेजर्शन। इस ग्राउंड के ऊपर भी डाइवोर्स लिया जा सकता है। फिफ्थ ग्राउंड है कन्वर्जन। अगर कोई पर्सन किसी दूसरे रिलीजन में कन्वर्ट हो जाता है तब भी हम उस पर्सन से डाइवोर्स ले सकते हैं, डाइवोर्स पिटीशन डालकर। लेकिन यहाँ पे कुछ कंडीशंस भी होती हैं, जिन कंडीशंस के बारे में हम किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे। सिक्स्थ आता है यहाँ पे लेप्रोसी, सेवंथ आता है वेनेरियल डिसीज। अब इन दोनों डिसीज के बेसिस पर भी हम अपने पार्टनर से डाइवोर्स ले सकते हैं। आठवां है प्रिज्यूम डेथ, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। मान लीजिए एक पर्सन को 7 साल या उससे ज्यादा टाइम के लिए देखा नहीं गया है, ना ही उसके बारे में सुना है आपने किसी से, मतलब वो सिर्फ गायब ही है, कुछ पता ही नहीं है उसके बारे में। लेकिन यहाँ कंडीशन ये है कि मिनिमम सात साल के लिए वो डिसअपियर होना चाहिए, ना उसके बारे में सुना होना चाहिए, ना उसे देखा होना चाहिए। तब इस सिचुएशन में भी हम अपने पार्टनर से डाइवोर्स ले सकते हैं। नाइन्थ है renunciation from the world. Renunciation का मतलब एक पर्सन सब कुछ त्याग चुका है, संन्यासी बन चुका है, तब उस सिचुएशन में भी उस पर्सन से डाइवोर्स लिया जा सकता है। तो जैसा कि हमने इस केस के फैक्ट्स डिस्कस करते टाइम ये जाना था कि शोभा रानी को क्रुएलिटी हरासमेंट का सामना करना पड़ा। अब क्रुएलिटी यहाँ पे section 498 A of Indian Penal Code में कवर होता है, जो कि काफी इंपॉर्टेंट ऑफेंस है। चलिए इस सेक्शन को भी डिस्कस कर लेते हैं। जैसा कि आप सब देख सकते हैं, section 498 A of IPC husband और relative of husband of a woman subjecting her to cruelty के बारे में बात करता है। सिंपली ये सेक्शन ये कहता है कि एक वुमन को क्रुएलिटी का सामना करना पड़ा है उसके हस्बैंड या उसके हस्बैंड के रिलेटिव्स की वजह से। अब इसकी लैंग्वेज भी देख लेते हैं। Whoever being the husband or the relative of the husband of a woman subjects such woman to cruelty shall be punished with imprisonment for a term which may extend to 3 years and shall also be liable to fine. मतलब अगर एक वाइफ का हस्बैंड या उस हस्बैंड के रिलेटिव वुमन को क्रुएलिटी देते हैं, अत्याचार करते हैं वुमन पे, तब उस हस्बैंड को और उस हस्बैंड के रिलेटिव्स को जो कि क्रुएलिटी दे रहे हैं वुमन को, उन्हें पनिश किया जाएगा इम्प्रिजनमेंट से, जो कि एक्सटेंड हो सकती है तीन साल के लिए, और उस हस्बैंड और उन रिलेटिव ऑफ हस्बैंड को फाइन भी देना पड़ सकता है। अब इसकी एक्सप्लेनेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप खासकर ध्यान से समझिएगा। अब यहाँ पे क्रुएलिटी कहा किस चीज़ को जाएगा ये बताया गया है। सो एक्सप्लेनेशन का ए पार्ट जैसा कि आप सब देख सकते हैं वो सिंपली ये कहता है कि एनी विलफुल कंडक्ट, मतलब अपनी मर्जी से की गई कोई ऐसी चीज जो कुछ ऐसे नेचर की हो जो कि वुमन को मजबूर कर दे सुसाइड करने के लिए, या अपने ऊपर कोई ग्रेव इंजरी या बहुत ज्यादा खराब नुकसान पहुंचाने के लिए, या वो चीज वुमन को अपनी लाइफ खतरे में डालने के लिए मजबूर कर दे, इस चीज को यहाँ क्रुएलिटी कहा जाएगा। देखिए एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज जो एक्सप्लेनेशन ए इंक्लूड करता है कि क्रुएलिटी मेंटली और फिजिकली दोनों टाइप की हो सकती है। जरूरी नहीं कि अगर वुमेन पर कोई इंजरीज या कोई बर्न्स या किसी ऐसी चीज के निशान नहीं है तो उस पर क्रुएलिटी नहीं हुई है। मेंटली भी अगर आप वुमेन को हरास कर रहे हैं, उसको क्रुएलिटी दे रहे हैं, तब वो भी काउंट होगी under the ambit of cruelty which is covered under section 498 A of IPC. Explanation B simply ये कहता है कि किसी वुमेन को हरासमेंट देना और वो हरासमेंट कुछ इस तरीके से दी जा रही है जिससे वुमेन को कोहर्स किया जाए। अब कोहर्सिंग का मतलब यहाँ पे होता है वुमेन को डराना, धमकाना, थ्रेटन करना। अब हरासमेंट वुमेन को कोहर्सिंग करने के लिए दिया जा रहा है या किसी ऐसे पर्सन को जिससे वो वुमन रिलेटेड है, या तो उसको हरास किया जा रहा है।
अब ये हरासमेंट दी क्यों जा रही है? जिससे कोई अनलॉफुल डिमांड, कोई ऐसी डिमांड जो कि एक्सेप्टेबल नहीं है, वो पूरी हो पाए। अब वो अनलॉफुल डिमांड किसी भी चीज़ की हो सकती है। मान लीजिए जैसा कि इस केस में हम देख ही रहे हैं कि जो इन लॉज है वो शोभा रानी को हरास कर रहे हैं मनी के लिए। इस केस में जैसे एक वुमेन को हरास किया जा रहा है मनी के लिए, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि मनी के लिए ही हरास करना एक वुमेन को क्रुएलिटी मानी जाएगी। अगर आप वुमेन को हरास कर रहे हैं कोई प्रॉपर्टी के लिए, कोई प्रॉपर्टी की डिमांड है उसे फुलफिल करवाने के लिए, या कोई वैल्यूएबल सिक्योरिटी है, कोई ऐसी चीज़ है जो कि काफ़ी वैल्यूएबल है, उसके लिए अगर आप एक वुमेन को हरास कर रहे हैं, उसे क्रुएलिटी फेस करवा रहे हैं, तब ये चीज़ भी काउंट होगी under the ambit of cruelty. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। सो शोभा रानी के द्वारा क्रुएलिटी को डाइवोर्स का ग्राउंड बनाते हुए डाइवोर्स पिटीशन फाइल करने के बाद एग्जिस्टेंस में आते हैं यहाँ हाई कोर्ट। अब हाई कोर्ट एक बहुत हैरान कर देने वाली स्टेटमेंट हमारे सामने रखते हैं। हाई कोर्ट ये कहती हैं कि किसी पर्सन से मनी डिमांड करना गलत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे हर पर्सन को किसी ना किसी पॉइंट ऑफ टाइम या स्टेज ऑफ टाइम पर मनी यानी पैसे की ज़रूरत होती है, इसीलिए वाइफ से मनी डिमांड करना उसके इन लॉज के द्वारा या किसी के भी द्वारा गलत नहीं है। तो ये काफ़ी हैरान कर देने वाली स्टेटमेंट है जो यहाँ हाई कोर्ट देते हैं। अब जानते हैं ये केस जब ऑनरेबल Supreme Court में अपील किया जाता है तो इस केस में क्या एंगल सामने निकल कर आता है। जैसा कि आप सब देख सकते हैं, ऑनरेबल Supreme Court इस केस में अपनी जजमेंट देते हुए ये कहते हैं कि हाई कोर्ट ने यहाँ जो भी जजमेंट दी थी इस केस के रिगार्डिंग और जो भी रिमार्क्स दिए थे जो कि थे किसी पर्सन से मनी डिमांड करना गलत नहीं है, उस चीज़ को Supreme Court यहाँ रिवर्स कर देते हैं। मतलब हाई कोर्ट के रिमार्क्स और उनकी जजमेंट को यहाँ Supreme Court रिवर्स कर देते हैं और Supreme Court ये कहते हैं कि किसी वुमन से, पर्टिकुलरली किसी वाइफ से डाउरी डिमांड करना या पैसे डिमांड करना सब्जेक्टिंग हर टू क्रुएलिटी माना जाएगा। मतलब अगर किसी वुमन या वाइफ से आप पैसे या दहेज डिमांड कर रहे हैं तो ये माना जाएगा कि आप उस वुमन पर क्रुएलिटी, अत्याचार कर रहे हैं या उस वुमन को हरास कर रहे हैं, जो कि लॉ के द्वारा बिल्कुल भी अलाउड नहीं है और ये चीज़ प्रोहिबिटेड है। अब थर्ड स्टेटमेंट में ऑनरेबल Supreme Court ये कहते हैं कि डाउरी डिमांड करना गलत तो है ही, साथ ही साथ वो लॉ के द्वारा प्रोहिबिटेड भी है और इसी चीज़ के चलते जो शोभा रानी की पिटीशन है उसे एंटरटेन किया जाता है। सो, आज का वीडियो हमारे लिए डिस्कस करना इसलिए भी इंपॉर्टेंट था क्योंकि ये वीडियो ऑफेंस ऑफ क्रुएलिटी के कई इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हमारे सामने रखता है। सो, मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, जिस इन्फॉर्मेशन को आप यहाँ गैदर करने आए होंगे वो आपको मिली होगी। Have a great day.